Hello students, welcome to Abhipedia powered by Abhimanyu IAS. My name is Rohit Meda. Students, in today's class we will discuss the miscellaneous current affairs of 27th December 2022, 2nd of January 2021. आज की क्लास में हम डिस्कस करेंगे 27 दिसंबर 2020 से लेके 2 जनवरी 2021 तक के Miscellaneous Current Affairs को। तो चलिए बढ़ते हैं क्लास की तरफ, क्लास को स्टार्ट करते हैं। The Miscellaneous GK. सबसे पहले हम बात करते हैं डेज की। तो डेज में सबसे पहला दिन हमारे पास क्या आ रहा है? The international day of epidemic preparedness. The international day of epidemic preparedness. देखिए एपिडेमिक क्या होता है? किसी बीमारी का, किसी बीमारी का, जैसे कि अभी कोविड नाइन्टीन था, एक पर्सन से दूसरे पर्सन तक बहुत फास्टली, बहुत तेजी से फैलना, ठीक है। किसी बीमारी का, किसी फ्लो का बहुत तेजी से, बहुत तेजी से फैलना, फ्लो होना, स्प्रेड होना, इसको हम क्या बोलते हैं? एपिडेमिक। एपिडेमिक। और किसी एपिडेमिक का बहुत बड़े एरिया तक फैलते जाना, कंट्री तक, बहुत बड़े geographical area, country to country, उसके बाद होल वर्ल्ड में, इसको हम बोल देते हैं पैंडेमिक। इसको हम बोल देते हैं पैंडेमिक। तो एपिडेमिक जो डिसीज़ है हमारे पास, एपिडेमिक है, तो उसके लिए अवेयरनेस बढ़ाने के लिए, लोगों में जागरूकता लेके आने के लिए, लोगों को एजुकेट करने के लिए, ताकि लोग प्रिवेंट कर सकें, लोग अपने आप को बचा सकें, लोग अपनी देखभाल कर सकें, ताकि ऐसे डिसीजेज को फैलने से रोका जा सके, इस एपिडेमिक को आगे बढ़ने से हम रोक सकें, इसके लिए एक दिन हमने ऑर्गेनाइज किया, that is twenty seventh of December, that is twenty seventh of December. सत्ताईस दिसंबर को the epidemic preparedness day organise किया गया, ताकि बेसिकली जो ऑर्गेनाइजेशंस हैं इसके बचाव के लिए बढ़े एंड जो पीपल्स हैं, इंडिविजुअल्स हैं, वो भी अपनी सुरक्षा करने के लिए आगे बढ़ सके, उनको भी एजुकेट किया जाए। तो that is international day of epidemic preparedness कब होता है? ट्वेंटी सेवन्थ ऑफ दिसंबर, सत्ताईस दिसंबर, सत्ताईस दिसंबर। चलिए नेक्स्ट इसके बारे में थोड़ा और देख लेते हैं। तो that is pandemic and epidemic. तो एपिडेमिक जैसे कि मैंने आपको बताया क्या होता है एपिडेमिक, that is किसी बीमारी का, किसी डिसीज का बहुत क्विकली, बहुत तेज़ी से स्प्रेड होना, बहुत तेज़ी से उसका स्प्रेड होना। एंड पेंडेमिक क्या होता है? पेंडेमिक होता है किसी एपिडेमिक का बहुत बड़े जियोग्राफिकल एरिया तक फैलना, ठीक है। तो कंट्री टू कंट्री जिसका स्प्रेड हो या फिर होल वर्ल्ड में जिसका स्प्रेड हो, इसको हम बोल देते हैं पेंडेमिक। तो एपिडेमिक एंड पेंडेमिक। नेक्स्ट हमारे पास आता है डीआरडीओ। तो DRDO that is defence research and development organisation. Defence sector के लिए हमारा जो आर्मी है, एयरफोर्स, नेवी, इसके लिए मिसाइल्स और वेपन्स एंड are and D का काम करता है defence research and development organisation. तो डीआरडीओ बेसिकली बना था कब? 1958 में। तो 1958 में डीआरडीओ बना था। तो अब डीआरडीओ ने फर्स्ट जनवरी 2021 को अपना सिक्सटी थर्ड फाउंडेशन डे ऑर्गेनाइज किया, सिक्सटी थर्ड फाउंडेशन डे। तो नंबर आपको ध्यान रखना है, 1958 से लेकर 63 इयर्स हो चुके हैं इसको बने हुए डीआरडीओ को। 2021 में पहली जनवरी, फर्स्ट जनवरी 2021 को डीआरडीओ के 63 इयर्स हो चुके हैं, तो सिक्सटी थर्ड फाउंडेशन डे इसने ऑर्गेनाइज किया। DRDO, defence research and development organisation, जो कि डिफेंस के लिए मिसाइल्स और वेपन्स एंड आर डी का काम करता है, मिसाइल्स और वेपन्स बनाने का आर एंड डी का काम करता है। इसका हेडक्वार्टर नई दिल्ली में है और इसके जो चेयरपर्सन है इनका नाम है doctor G Satish, doctor G Satish Reddy, doctor G Satish Reddy, ये हैं defence research and development organisation के chairperson doctor G Satish Reddy. आगे बढ़ते हैं, अब बात कर रहे हैं बुक्स की। अब बुक्स की बात करें तो सबसे पहले हमारे पास आ जाती है एक बायोग्राफी, एक autobiography, that is of justice Rajendra Sachar. Justice Rajendra Sachar, जिन्होंने मुस्लिम कम्युनिटी के लिए बहुत अच्छे लेवल पे काम किया, तो इनकी एक ऑटोबायोग्राफी आ जाती है जो कि सचार फैमिली ने, इनकी फैमिली ने लॉन्च की है, ठीक है, क्योंकि जस्टिस सचार अब नहीं रहे, ये अब नहीं रहे, तो इनकी फैमिली ने इसको लॉन्च किया है। तो इस किताब का नाम क्या है, इनकी ऑटोबायोग्राफी का नाम क्या है, in pursuit of justice and autobiography, in pursuit of justice and autobiography. तो ये जस्टिस राजेंद्र सचार जी की ऑटोबायोग्राफी है। इन्होंने ऑटोबायोग्राफी लिखा था, अपनी ऑटोबायोग्राफी को लिखा था, बट किताब को लॉन्च नहीं कर पाए, इनका देहांत हो गया था। तो इनकी फैमिली ने अभी, अ, Indian law Indian law bodies के साथ मिलके इसको लॉन्च किया है, इनकी किताब को लॉन्च किया है, जस्टिस राजेंद्र सचार। अगली किताब हमारे पास आती है कोविड नाइन्टीन सभ्यता का संकट और समाधान, सभ्यता का संकट और समाधान। ये किताब लिखने वाले एक बहुत ही famous personality, that is Kailash Satyarthi. Kailash Satyarthi, जी हाँ, ये चाइल्ड राइट एक्टिविस्ट, ये child right activist Kailash Satyarthi ji की किताब है, कैलाश सत्यार्थी। किताब का नाम है कोविड नाइन्टीन सभ्यता का संकट और समाधान। इसको लिखा है कैलाश सत्यार्थी जी ने, जो कि एक चाइल्ड राइट एक्टिविस्ट है, द फाउंडर ऑफ बचपन बचाओ आंदोलन, द फाउंडर ऑफ बचपन बचाओ आंदोलन। 2014 में इनको नोबेल पीस प्राइज से सम्मानित किया गया था। इनको नोबेल पीस प्राइज मिला था 2014 में, नोबेल पीस प्राइज इनको दिया गया था। हालांकि 2014 में नोबेल पीस प्राइज दो लोगों को मिला था, तो इनके साथ एक और पर्सन को भी नोबेल पीस प्राइज दिया गया था, जिनका नाम था मलाला यूसुफज़ाई, जिनका नाम था Malala Yousafzai, the Pakistani education activist.
ठीक है। एंड इस किताब की अगर मैं बात करूँ, कोविड नाइन्टीन अभी देश में चल रहा है, सबको पता है, तो कोविड नाइन्टीन के चलते हुए इस किताब को लॉन्च किया गया है। बेसिकली कोविड नाइन्टीन किस तरह से आया, उसके लिए क्या सावधानियाँ, क्या चीज़ें हुई, तो एंड किस तरह से अब अब हम वैक्सीन की तरफ बढ़ चुके हैं, तो ये सारी चीज़ें इसमें लॉन्च करेगी, बताई गई। एंड इस किताब को लॉन्च किसने करा? इस किताब को लॉन्च करा भारत के former chief justice that is Deepak Mishra ji ने। दीपक मिश्रा जी ने राज्यसभा के chairman, deputy chairman Harivansh Narayan Singh ji के साथ मिलकर, हरिवंश नारायण सिंह जी के साथ मिलकर दीपक मिश्रा जी ने इस किताब को लॉन्च कराया। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो इस किताब के लेखक कौन है? कैलाश सत्यार्थी, कैलाश सत्यार्थी। सुतरान, सुतरानी वेदान, वेदानांची सूत्रा एक अनुभव, सूत्रा एक अनुभव। तो ये किताब को लॉन्च किया है हमारे आयुष मिनिस्टर, हमारे जो Ayush Ayurveda yoga and naturopathy, Unani Siddha and homeopathy के हमारे जो मिनिस्टर हैं श्रीपद येसो नायक जी, श्रीपद येसो नायक जी ने इस किताब को लॉन्च किया है। बेसिकली ये कोंकणी बुक है, ये कोंकणी भाषा में लिखी गई एक किताब है जिसको श्रीपद येसो नायक जी ने लॉन्च करा है। श्रीपद येसो नायक इनका पूरा नाम है, इन्होंने लॉन्च करा है। एंड इस किताब के जो लेखक हैं इनका नाम है डॉक्टर रूपाचारी। डॉक्टर रूपाचारी ने किताब लिखी है जो कि गोवा के अंदर एक बहुत अच्छी कॉम्पेयरिंग है। देखिए कॉम्पेयरिंग क्या होता है, कंपेयर एक ऐसा पर्सन होता है जो स्टेज को होस्ट करता है, एक्चुअल में मैं कह सकता हूँ, ठीक है, जो स्टेज को संभालता है, जो स्टेज को संभालता है, तो इसको हम कॉम्पेयरिंग बोल सकते हैं, ठीक है। तो इस किताब के लेखक कौन है? डॉक्टर रूपाचारी, डॉक्टर रूपाचारी। चलिए आगे देखते हैं। अब बात कर रहे हैं स्टेट की, तो पंजाब सरकार ने लॉन्च किया एक mobile app and web portal जिसका नाम है पीआर इनसाइट, जिसका नाम है पीआर इनसाइट। किसने लॉन्च किया? पंजाब सरकार ने इसको लॉन्च किया, पीआर इनसाइट, पीआर इनसाइट। तो पंजाब सरकार लोगों को जो जो स्कीम्स देती है, जो जो सरकार के नोटिफिकेशंस होते हैं, सरकार के जो जो ऑर्डर्स होते हैं, सरकार की जो इन्फॉर्मेशन होती है जो सरकार लोगों तक पहुंचाना चाहती है, तो वो सारी इन्फॉर्मेशंस को पीआर इनसाइट के चलते हुए लोगों तक पहुंचाया जाएगा। सरकार के जो प्रोग्राम है, सरकार की जो स्कीम्स है, इन सबको लोगों तक पहुंचाया जाएगा। एंड उसी के साथ साथ लोगों का फीडबैक, लोगों का रिस्पॉन्स सरकार की इन स्कीम्स के खिलाफ क्या आता है, तो ये सबको कैरी करने के लिए सरकार ने ये web portal and app launch करी है, मोबाइल ऐप लॉन्च करी है, पीआर इनसाइट, पीआर इनसाइट। तो बेसिकली <coughs> सरकार की जो भी इंफॉर्मेशन सरकार पहुंचाना चाहती है लोगों तक, वो ये पब्लिश करेगा। एंड जो न्यूज़ एजेंसीज हैं, जो न्यूज़ एजेंसीज हैं पंजाब स्टेट के अंदर, जो पंजाब स्टेट की जो न्यूज़ है, सरकार की न्यूज़ है, जो लोगों तक पहुंचाती हैं, वो इसी पीआर इनसाइट के साथ टच में रहेंगी, वो इसी पोर्टल के साथ, इसी ऐप के साथ टच में रहेंगी। एंड ये जो पीआर इनसाइट ऐप है उनको भी सूचना प्रोवाइड करवाएगा। तो पंजाब के जो मुख्यमंत्री हैं इनका नाम है कैप्टन अमरिंदर सिंह, कैप्टन अमरिंदर सिंह। चलिए, एंड जो गवर्नर है पंजाब के, इनका नाम है वीपी सिंह बदनौर, वीपी सिंह बदनौर।
आगे देखते हैं नेक्स्ट। अब अवार्ड्स की बात कर रहे हैं तो तानसेन सम्मान, तानसेन सम्मान, देखिए तानसेन सम्मान एक बहुत ही बेहतर अवार्ड है जो कि म्यूज़िक की फील्ड में दिया जाता है, ठीक है। तानसेन अवार्ड दिया जाता है म्यूज़िक की फील्ड में। अब तानसेन सम्मान की अगर मैं बात करूं तो तानसेन के बारे में आपको पता होगा, ठीक है, अकबर के दरबार में तानसेन थे, ठीक है। तो तानसेन जो थे, तानसेन का जन्म हुआ था मध्य प्रदेश के बेहत गाँव, बेहत गाँव में, मध्य प्रदेश के बेहत गांव में हुआ था तानसेन का जन्म, ठीक है। कहाँ पे? मध्य प्रदेश में। तो मध्य प्रदेश की सरकार ही देती है ये अवार्ड। ये जो तानसेन सम्मान है ये मध्य प्रदेश की सरकार के द्वारा दिया जाता है, क्योंकि तानसेन मध्य प्रदेश के बेहत गांव में जन्मे थे। तो 26 दिसंबर से लेकर 30 दिसंबर 2020 तक मध्य प्रदेश के ग्वालियर डिस्ट्रिक्ट के इस बेहत गांव के अंदर तानसेन म्यूजिक फेस्टिवल को ऑर्गेनाइज किया गया, ठीक है। मध्य प्रदेश इसको ऑर्गेनाइज करता है, पिछले कई वर्षों से मध्य प्रदेश इसको ऑर्गेनाइज कर रहा है। तो इसी के चलते हुए, ठीक है, इसी के चलते हुए एक santoor player that is Pandit Satish Vyas, Pandit Satish Vyas, इनको मिला 2020 का तानसेन सम्मान, 2020 का तानसेन सम्मान इनको दिया गया, इनको दिया गया। इनका नाम है पंडित सतीश व्यास, पंडित सतीश व्यास, पंडित सतीश व्यास। तो सतीश व्यास जी की अगर मैं बात करूँ तो ये संतूर प्लेयर हैं, संतूर बजाते हैं, तो ये भी आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। ये अवार्ड इनको दिया गया। अब इसी के साथ साथ ये पंडित सतीश व्यास को ये अवार्ड तो मिल गया, बट इसी के साथ साथ अभिनव कला परिषद, अभिनव कला परिषद को मिला राजा मान सिंह तोमर अवार्ड। इसी म्यूजिक तानसेन म्यूजिक फेस्टिवल के चलते हुए एक और अवार्ड भी मध्य प्रदेश की सरकार ने दिया, दैट इज अभिनव कला परिषद को राजा मान सिंह तोमर अवार्ड, राजा मान सिंह तोमर अवार्ड भी दिया गया। मध्य प्रदेश के जो मुख्यमंत्री है इनका नाम है शिवराज सिंह चौहान, शिवराज सिंह चौहान। Next, Kamala Devi Chattopadhyay New India Foundation book prize. देखिए न्यू इंडिया फाउंडेशन के द्वारा, न्यू इंडिया फाउंडेशन के द्वारा कमला देवी बुक प्राइज दिया जाता है। कमला देवी बुक प्राइज दिया जाता है किसके द्वारा? न्यू इंडिया फाउंडेशन के द्वारा यह अवार्ड दिया जाता है। तो 2020 में ये अवार्ड, बुक प्राइज है, लिटरेचर का अवार्ड है। तो 2020 में ये जो अवार्ड है ये दो लोगों को मिला, यानी दो किताबों को दिया गया, ये दो किताबों को अवार्ड दिया गया, दो पर्सन्स को मिला। तो पहले पर्सन तो हैं the former union minister Jairam Ramesh, Jairam Ramesh. Jairam Ramesh ji की अगर मैं बात करूं तो जयराम रमेश जी एक कैबिनेट मिनिस्टर रह चुके हैं, हमारे, हमारे कैबिनेट मिनिस्टर ये रह चुके हैं, तो इनको ये अवार्ड दिया गया, ठीक है। ये कैबिनेट मिनिस्टर रहे हैं अटल बिहारी वाजपेयी साहब की सरकार में, ठीक है। एंड इन्होंने एक किताब लिखी, इन्होंने एक किताब लिखी है a chequered brilliance the many lives of V K Krishna Menon. V K Krishna Menon, ठीक है, तो वी के कृष्णा मेनन एक बहुत ही famous I can say Nehru ji के टाइम पे the second, I can say the second most powerful person इनको बोला जाता था, the second most powerful person इनको बोला जाता था वी के मेनन जी को। तो इनके ऊपर ये किताब लिखी गई है। तो इस किताब को लिखा है जयराम रमेश जी ने, जो कि हमारे फॉर्मर यूनियन मिनिस्टर रह चुके हैं, sorry that is in the government of doctor Manmohan Singh, ठीक है, मनमोहन सिंह जी की सरकार में, पहले थोड़ा सा हो गया था वाजपेयी साहब की सरकार में नहीं, मनमोहन सिंह की सरकार में, ये मनमोहन सिंह की सरकार में मिनिस्टर थे, क्योंकि ये कांग्रेस पार्टी से बिलोंग करते हैं जयराम रमेश। जयराम रमेश अभी ये हमारे पार्लियामेंट के मेंबर भी हैं, राज्यसभा से सांसद हैं ये, ये राज्यसभा के मेंबर हैं कर्नाटका से जयराम रमेश जी। तो इनकी किताब है a chequered brilliance the many lives of V K Krishna Menon, the many lives of V K Krishna Menon. तो ये किताब इन्होंने लिखी है, इस किताब के लिए इनको ये अवार्ड दिया गया। उसके बाद दूसरे जो विनर हैं ये यूनिवर्सिटी ऑफ कैलिफोर्निया के एक प्रोफेसर हैं, इनका नाम है अमित आहूजा। अमित आहूजा। तो इन्होंने भी एक किताब लिखी है mobilising the marginalised ethnic ethnic parties without ethnic movements. तो इस किताब के चलते हुए इनको दिया गया क्या, कमला देवी चट्टोपाध्याय, चट्टोपाध्याय का award, that is by the New India Foundation. New India Foundation. ये अमित आहूजा जी की पहली किताब थी और पहली किताब के चलते हुए उनको ये अवार्ड मिल गया। तो जयराम रमेश जो कि 2011 से लेकर 2014 तक मनमोहन सिंह जी की सरकार में कैबिनेट मिनिस्टर रहे, जयराम रमेश जी अभी राज्यसभा के सांसद भी हैं। तो इनकी ये किताब है अ चेकर्ड ब्रिलियंस, जिसको ये अवार्ड मिला, that is on the V K Krishna Menon. चलिए नेक्स्ट देखते हैं, रेलवे बोर्ड के नए chairman and CEO. Railway board, देखिए रेलवे बोर्ड भारत का हमारा जो इंडियन रेलवे है, तो इंडियन रेलवे में जो भी सर्विसेज इंडियन रेलवे प्रोवाइड करता है, चाहे वो फ्लाइट सर्विसेज हो चाहे वो पैसेंजर सर्विसेज हो, तो को पूरा का पूरा जो रेलवे है उसको ऑर्गेनाइज करता है रेलवे बोर्ड। तो रेलवे बोर्ड भारत में जब रेल रेल सिस्टम स्टार्ट हुआ था 1853, तब से भारत में काम कर रहा है रेलवे बोर्ड। तो रेलवे बोर्ड के जो चेयरमैन थे इनका नाम था वी के यादव, विनोद कुमार यादव। तो वी के यादव जी का रिटायरमेंट हो गया 31 दिसंबर 2020 तक ही उनका टेन्योर था। तो अब वी के यादव, विनोद कुमार यादव जी के रिटायरमेंट के बाद सरकार ने सुनीत शर्मा, आप देख सकते हो यह है सुनीत शर्मा जी, तो सुनीत शर्मा जी को अपॉइंट कर दिया क्या, रेलवे बोर्ड का नया chairman and chief executive officer. The railway board का नया chairman and chief executive officer ये कौन बने हैं, सुनीत शर्मा। सुनीत शर्मा।
Steel authority of India limited, steel authority of India limited की नई चेयरमैन, इनका नाम है सोमा मोंडाल, इनका नाम है सोमा मोंडाल। ये बनी है steel authority of India limited की नई चेयरपर्सन, नई chairperson. Steel authority of India limited जो कि 1954 से भारतवर्ष में काम कर रहा है, steel authority of India limited and 1954 से जब से steel authority of India limited बना है, ये सोमा मोंडाल इसकी पहली, इसकी पहली वुमेन हेड बनी है, वुमेन चेयरपर्सन बनी है, पहली वुमेन चेयरपर्सन। ठीक है, यहाँ पे चेयरपर्सन, चेयरमैन नहीं, चेयरपर्सन वर्ड यूज होना चाहिए था क्योंकि फीमेल है, फीमेल के लिए हम चेयरपर्सन वर्ड यूज करते हैं, चेयरपर्सन। तो सोमा मोंडाल बनी है steel authority of India limited की नई चेयरपर्सन, नई चेयरपर्सन। एंड ये पहली वुमेन चेयरपर्सन है। इन्होंने रिप्लेस किया अनिल कुमार चौधरी जी को जो कि रिटायर हो चुके हैं इकतीस दिसंबर 2020 को। Steel authority of India limited जो कि 1954 में बना था। And steel authority of India limited की बात करूं तो स्टील की अगर मैं बात करूं, India is the second largest producer of steel in the world. तो पहले पे कौन है? चाइना। पहले पे कौन है? चाइना। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट आ जाते हैं हमारे पास उमेश सिन्हा। उमेश सिन्हा, उमेश सिन्हा जी को अपॉइंट कर लिया गया deputy election commissioner, deputy election commissioner, that is in the election commission of India, election commission of India. देखिए इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया की बात करो तो इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया बना था 25 जनवरी 1950 को। 25 जनवरी 1950 को बनाया गया था election commission of India. Bharat में जो लोकसभा, राज्यसभा या फिर, अ, प्रधानमंत्री या वाइस प्रेसिडेंट या प्रेसिडेंट के जो चुनाव होते हैं, उन सभी चुनावों में ये काम, अ, लोकसभा या राज्यसभा के जो भी चुनाव होते हैं उन सब में काम करता है election commission of India. And state विधानसभा के चुनाव के लिए स्टेट में अलग से, अ, इलेक्शन बॉडीज होती हैं। तो ये जो हमारा इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ये 25 जनवरी 1950 को बनाया गया था। 25 जनवरी जो इसका एस्टेब्लिशमेंट डे है, इसको हम भारत में ऑर्गेनाइज भी करते हैं as a national voters day. 25 जनवरी को होता है नेशनल वोटर्स डे। क्लियर। तो अभी ये जो हमारा इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया है, इसके अंदर एक तो होते हैं चीफ इलेक्शन कमिश्नर जो कि अभी हैं सुनील अरोड़ा, जो कि अभी हैं सुनील अरोड़ा। उसके बाद होते हैं दो इलेक्शन कमिश्नर, दो इलेक्शन कमिश्नर जो कि अभी हैं सुशील चंद्र और राजीव कुमार, सुशील चंद्र और राजीव कुमार। एंड इसके बाद होते हैं deputy election commissioner, deputy election commissioner. तो अभी इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के अंदर चार डेप्यूटी इलेक्शन कमिश्नर हैं, तो एक तो अभी नियुक्त हुए हैं और तीन और हैं। इनका नाम है उमेश सिन्हा जो अभी नियुक्त हुए हैं। इनका टेन्योर 2021 जून 30 तक रहेगा, बेसिकली छः महीने के लिए अपॉइंटमेंट हुआ है। बाकी के जो, अ, तीन हैं, इनका नाम है सुदीप जैन, चंद्रभूषण कुमार एंड आशीष कुंद्रा। ये बाकी के तीन हैं, बाकी के तीन। एंड चीफ इलेक्शन कमिश्नर कौन है? सुनील अरोड़ा। और इलेक्शन कमिश्नर कौन है? राजीव कुमार एंड सुशील चंद्र। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। आई होप समझ में आ गया होगा आपको।
इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन के जो चेयरमैन हैं डॉक्टर के सिवान, डॉक्टर के सिवान जी, इनको एक साल का एक्सटेंशन मिल गया। इनका टेन्योर खत्म हो रहा था तो सरकार ने इनको एक साल का एक्सटेंशन दे दिया है। इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन के chairperson doctor K Sivan, doctor K Sivan, इनको एक साल का एक्सटेंशन मिल गया। इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन के जो पहले चेयरपर्सन थे इनका नाम था डॉ-, उनका नाम था डॉक्टर विक्रम साराभाई। उन्हीं के नाम पे यहाँ पे काफ़ी सारे रोबोट भी, अ, काफ़ी सारे जेट्स का नाम भी रखा जाता है, Vikram Sarabhai, Vikram Sarabhai. And also the founder of Indian Space Research Organisation and first chairman. And Indian Space Research Organisation का जो हेडक्वार्टर है वो है बेंगलुरु कर्नाटका में, वो है बेंगलुरु कर्नाटका के अंदर। आगे देखते हैं, नेक्स्ट है येस बैंक। येस बैंक की बात करूँ तो येस बैंक बना था 2004 में। येस बैंक बनाया गया था 2004 में। दो फाउंडर थे राणा कपूर, अशोक कपूर, इन्होंने मिलकर बनाया था। मुंबई में हेडक्वार्टर है, प्राइवेट सेक्टर बैंक है येस बैंक। तो येस बैंक के एमडी एंड सीईओ हैं प्रशांत कुमार, प्रशांत कुमार एसबीआई के फॉर्मर, अ, मैनेजिंग डायरेक्टर थे, SBI State Bank of India के फॉर्मर मैनेजिंग डायरेक्टर रह चुके प्रशांत कुमार जी। अभी येस बैंक के अंदर क्या है, MD and CEO. And former chairperson of Punjab National Bank Sunil Mehta अभी इस बैंक के नॉन एग्जीक्यूटिव चेयरपर्सन भी है सुनील मेहता जी। तो येस बैंक काफ़ी क्राइसिस में था, एसबीआई ने इसको हैंड ओवर किया, एसबीआई ने इसको संभाला। तो येस बैंक ने अभी अभी अपने नए चीफ फाइनेंशियल ऑफिसर नियुक्त किए हैं। चीफ फाइनेंशियल ऑफिसर, इनका नाम है निरंजन बनोदकर, इनका नाम है निरंजन बनोदकर, निरंजन बनोदकर, यह है chief financial officer Yes Bank के, येस बैंक। चलिए आगे देखते हैं। हमारे जो हेल्थ मिनिस्टर हैं, हमारे जो हेल्थ मिनिस्टर हैं डॉक्टर हर्षवर्धन जी, इनको बना दिया गया है Global Alliance for Vaccine and Immunization का नया मेंबर। इनको मेंबर नियुक्त कर दिया गया है Global Alliance for Vaccine and Immunization, Gavi. तो गैवी ये दुनिया भर में वैक्सीन को ले, वैक्सीन एंड इम्यूनाइजेशन को लेके काम करने वाली एक बॉडी है, जिसके अब मेंबर बन चुके हैं कौन, डॉक्टर हर्षवर्धन जी, डॉक्टर हर्षवर्धन। तो डॉक्टर हर्षवर्धन अब इसके मेंबर बन चुके हैं, किसके, ग्लोबल एलियंस के। एंड इसके जो अभी चेयरपर्सन है, बेसिकली इसके जो अभी चेयरपर्सन है, बेसिक, अ, जो अभी अभी इसकी चेयर है बेसिकली किसकी, गैवी की, वो अभी अभी इसकी प्रेसिडेंटशिप आई हुई है म्यांमार के पास, म्यांमार के पास। तो म्यांमार के जो हेड है that is मेन हिटवे, ये इसको हैंडल कर रहे हैं, मेन हथवे ये इसको हैंडल कर रहे हैं म्यांमार के अंदर।
तो डॉक्टर हर्षवर्धन को मेंबर नियुक्त किया गया, चेयरपर्सन या हेड नहीं, मेंबर नियुक्त किया गया। और डॉक्टर हर्षवर्धन किस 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 एरिया को रिप्रेजेंट करने वाले हैं? तो ये western Pacific and South East Asia region को यहाँ पे रिप्रेजेंट करेंगे गैवी बोर्ड के अंदर। और इनका जो अपॉइंटमेंट है वो तीन साल तक रहेगा, वो रहेगा एक जनवरी 2021 से लेके 31 दिसंबर 2023 तक ये काम करेंगे, ये काम करेंगे गैवी के अंदर, गैवी के अंदर global alliance for vaccine and immunization के अंदर। गैवी, गैवी का जो हेडक्वार्टर है वो है जिनीवा स्विट्ज़रलैंड के अंदर, वो है जिनीवा स्विट्ज़रलैंड के अंदर इसका हेडक्वार्टर है गैवी। आर्या राजेंद्रन, आर्या राजेंद्रन ये सिर्फ 21 साल की हैं आर्या राजेंद्रन, और ये बनी है केरला तिरुवनंतपुरम से भारत की सबसे यंगेस्ट मेयर, भारत की सबसे यंगेस्ट मेयर तिरुवनंतपुरम केरला से बन चुकी हैं आर्या राजेंद्रन। सिर्फ 21 साल की हैं, सिर्फ 21 साल की हैं, अभी पढ़ती हैं सेकेंड ईयर में, बीएससी कर रही हैं, बीएससी इन मैथमेटिक्स ये पढ़ रही हैं। तो इसी के चलते हुए इनको नियुक्त कर दिया गया। इन्होंने चुनाव लड़ा सीपीआई की, communist party of India Marxist की तरफ से इन्होंने चुनाव लड़ा और ये जीत चुकी हैं और ये बनी है पहली मेयर, पहली mayor, youngest mayor from the Kerala Thiruvananthapuram. And ये बाल संगम की स्टेट प्रेसिडेंट भी हैं, ये बाल संगम की स्टेट प्रेसिडेंट भी हैं आर्या राजेंद्रन, आर्या राजेंद्रन। नेक्स्ट स्पोर्ट्स की तरफ बढ़ते हैं। स्पोर्ट्स में सबसे पहले बात करते हैं फीफा की। तो फीफा की अगर मैं बात करूं तो फीफा ने 2021 का अंडर 17 एंड अंडर 20 वर्ल्ड कप्स को पोस्टपोन कर दिया है। कब तक? 2023 तक। कोरोना वायरस के चलते हुए अब अंडर 17 और अंडर 20 ऑर्गेनाइज नहीं किया जाएगा, ये अब 2023 में ऑर्गेनाइज होगा। 2023 में जो अंडर 20 है इसको ऑर्गेनाइज करने वाला, इसको होस्ट करेगा इंडोनेशिया और अंडर 17 को होस्ट करेगा पेरू। अंडर 17 को होस्ट करेगा पेरू। चलिए आगे देखते हैं। Next is ICC, that is International Cricket Council. International Cricket Council 1909 में बनाई गई थी, दुबई यूनाइटेड अरब एमिरेट्स में इसका हेडक्वार्टर है। एंड इसके जो अभी हमारे पास अवार्ड्स ऑफ द डिकेड 2020 का लिस्ट इसने डिक्लेयर किया। भारत की तरफ से मनु साहनी वहाँ पे वर्क करते हैं आईसीसी में, इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल में। तो यहाँ पे हम बात करें इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल के अवार्ड्स ऑफ द डिकेड की, तो अवार्ड्स ऑफ द डिकेड में the person of the decade, person of the player of the decade जो अवार्ड दिया गया वो दिया गया एम एस धोनी जी को, एम एस धोनी जी को। तो प्लेयर्स के पिछले 10 साल के इतिहास के ऊपर ये अवार्ड दिए जाते हैं, ये प्रोड्यूस किया जाता है ये list award of the decade. And women's category में बात करें तो वुमेंस कैटेगरी में चाहे वो women player ICC women player of the decade हो या फिर ODI one day international player of the decade हो या फिर T twenty player of the decade हो, वुमेंस की कैटेगरी में ये जाता है ऑस्ट्रेलिया की एल्से पेरी को, एलिस पेरी को। ठीक है, कौन सी कंट्री से? ऑस्ट्रेलिया से, ऑस्ट्रेलिया से।
अब ICC spirit cricket of cricket award of the decade मैंने बताया जैसे कि एम एस धोनी जी को ये अवार्ड दिया गया, एम एस धोनी जी को ये अवार्ड दिया गया। एंड उसके बाद बाकी के men's award, Sir Garfield Sobers award of for ICC male cricketer of the decade that is to the Virat Kohli, and ICC men's one day international cricketer of the decade Virat Kohli, T twenty cricketer of the decade Rashid Khan, test cricketer of the decade Steve Smith and associate cricketer of the decade Kyle Coetzer. ये सारे अवार्ड इनको दिए गए। एंड टीम की अगर मैं बात करूँ, टीम वाइज अवार्ड, ठीक है, टीम अवार्ड की बात भी कर लेते हैं। तो टीम अवार्ड हमारे पास रहे ICC men's one day international team of the decade. तो ये प्लेयर्स के कुछ नाम, Rohit Sharma, David Warner, Virat Kohli, AB de Villiers, Shakib Al Hasan, M S Dhoni, Ben Stokes, Mitchell Starc, Trent Boult, Imran Tahir and Lasith Malinga. And उसके बाद T twenty team of the decade, उसके बाद test team of the decade. तो ये सारे नाम आपके सामने हैं, आपको सारे नाम एट तक याद करने की जरूरत नहीं है, आप पीछे वाले अवार्ड सिर्फ याद रख सकते हैं, ठीक है। तो ये था हमारे पास इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल के award of the decades, award of the decades. Badminton world federation, badminton world federation, badminton world federation का जो हेडक्वार्टर है वो है कुआलालंपुर मलेशिया के अंदर, कुआलालंपुर मलेशिया के अंदर। तो इसने क्या किया, इसने Russian badminton player Nikita Khakhimov, Nikita Khakhimov, ये मेल है, ठीक है, नाम पे मत जाइएगा बिकॉज ये इंडियन पर्सन नहीं है, ये रशियन पर्सन है। इंडिया में नाम होता है निकिता फीमेल्स का, बट ये रशियन है। तो निकिता खाखिमोव ये मेल है, इनको पाँच साल के लिए बैन कर दिया गया, इनको पाँच साल के लिए बैन कर दिया गया वर्ल्ड बैडमिंटन फेडरेशन के द्वारा, बैडमिंटन वर्ल्ड फेडरेशन के द्वारा इनको पाँच साल के लिए बैन कर दिया गया। फिक्सिंग के चार्जेस लगे थे कि उन्होंने मैच फिक्स करने की कोशिश की है, ठीक है, तो इसी के चलते उनको बैन कर दिया गया। अंशु मलिक, अंशु मलिक ने जीता है सिल्वर मेडल, ठीक है, एंड अपना पहला मेडल, अपना पहला मेडल, ठीक है। बेसिकली सर्बिया में ये मैच हो रहा था, सर्बिया में मैच हो रहा तो ये तो सर्बिया में मैच खेले में इंडिया ने पहला मेडल ये जीता है पहली बार। तो 19 साल के हैं सिर्फ, 19 साल के हैं सिर्फ अंशु मलिक जी। इन्होंने ये वुमेन्स फोर <coughs> वुमेन्स 57 किलो कैटेगरी में ये मेडल जीता, ये मेडल जीता। तो रेसलर अंशु मलिक, रेसलर अंशु मलिक। अब आती है बात ऑबिचुरीज की। ऑबिचुरीज का मतलब वो लोग जो दुनिया में नहीं रहे, वो लोग जो दुनिया में नहीं रहे, दुनिया को छोड़ के जा चुके हैं। तो सबसे पहले तो भारत के former home minister and senior Congress leader Buta Singh ji नहीं रहे। बूटा सिंह जी बहुत ही सीनियर लीडर थे एंड इंडियन नेशनल कांग्रेस में राजीव गांधी की सरकार में, राजीव गांधी की सरकार में ये होम मिनिस्टर भी रहे एंड भारत के अंदर गुरुद्वारा बनाने में बहुत सारा योगदान है इनका। भारत में बहुत सारे प्लेसेस पे गुरुद्वारा अकाल तख्त हुआ या और भी डिफरेंट गुरुद्वारास बनाने में इनका बहुत सारा योगदान रहा। तो बूटा सिंह अब नहीं रहे। उसके बाद the former union minister and MP Kadambur Janarthanan, ये अब नहीं रहे। कदम्बुर जनार्दनन अब ये नहीं रहे।
ये वाजपेयी साहब की सरकार में मंत्री रह चुके हैं, तो अब ये नहीं रहे। For the minister of state for finance रहे थे ये वाजपेयी साहब की सरकार में। 98 से 99 तक जब वाजपेयी साहब प्रधानमंत्री थे तब उनकी सरकार में ये थे, तो अब ये नहीं रहे। उसके बाद the legendary Urdu poet Shamsur Rahman Farooqi, ये अब नहीं रहे, इनका देहांत हो गया, इनका देहांत हो गया। आगे बात करते हैं the veteran broadcaster Indira Joseph Vennur. Indira Joseph Joseph Vennur अब ये नहीं रहे, तो रेडियो की फील्ड में मतलब बहुत ही फेमस ब्रॉडकास्टर थे, ब्रॉडकास्टर बहुत ही फेमस थे, तो ये अब नहीं रहे। इसके बाद Padmashri winning veteran dance historian Sunil Kothari साहब अब नहीं रहे। सुनील कोठारी पहले बेसिकली सीए थे, एक चार्टर्ड अकाउंटेंट थे डांसर बनने से पहले। उसके बाद ये डांस फील्ड में गए और इंडियन डांस फील्ड में बहुत सारी किताबें भी इन्होंने लिखी हुई, लगभग 20 किताबें ये लिख चुके हैं। That is Sunil Kothari. Sunil Kothari अब नहीं रहे। English batsman, that is England के फॉर्मर बैट्समैन जॉन एड्रिच अब नहीं रहे। जॉन एड्रिच अब नहीं रहे, जॉन एड्रिच अब नहीं रहे। उसके बाद बात करें the former W W E wrestler John Huber, जिनको हम लूक हार्पर के नाम से भी जानते हैं। अगर आप डब्ल्यू डब्ल्यू ई देखते हो तो इनके बारे में आपने ज़रूर सुना होगा। तो ये अब नहीं रहे, ये अब नहीं रहे। 41 की एज में इनका देहांत हो गया, इनका देहांत हो गया। तो बच्चों ये था हमारा miscellaneous current affairs, the miscellaneous GK of twenty seventh of December 2022, second of January 2021। Class के अंदर अगर आपको कोई भी डाउट आता है you can write in the comment section, आप कमेंट सेक्शन के अंदर लिख सकते हैं। एंड क्लास का जो PDF है वो आपको मिल जाएगा, इसका डॉक्यूमेंट आपको मिल जाएगा नीचे डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक में। प्लीज़ क्लास को रेगुलर अटेंड करिए, क्लास को अटेंड करते रहिए। हमारी जो बाकी क्लासेस भी होती हैं उसको भी टाइमली अटेंड करिए। एंड कोई भी क्वेरी होती है तो आप हमें पूछ सकते हो, हमारे नंबर पे कॉल कर सकते हो। एंड हमें अपना फीडबैक ज़रूर दें, ठीक है। आप पोर्टल पे जाइए, हमारे पोर्टल पे जाइए, पर्टिकुलर टीचर को आप फीडबैक दे सकते हो। एंड यूट्यूब पे भी आप हमें अपना फीडबैक दें ताकि हम और आगे आपकी सेवा में बढ़ सकें। तो it's all for today, class को यही समाप्त करते हैं। Thank you so much, have a nice day and a very happy new year to all of you.